इस परकार से घूस होता है तो जो दिस्ट्रिबूशन होगा बिवेख पूल डिस्ट्रिबूशन का सिस्टम बन जाने पर और इुक्लाजेशन मैक्समम होने से पोडक्षण की कमी नहीं, साधन की कमी नहीं अरे कहीं कोई अभाव होगा तब ही न जिस्टी बुसन में दिक्कत होगा पेट्रोल पंपर अगर पेट्रोल ही नहीं है तो पेट्रोल तो मैंगा होई जाए लेकिन आदमी निशिंथ है कि चाहे बारा बज़े रापको जाओ हमको पेट्रोल वह मिल जाए तो उसको इकठा करने की अपनी तंकी में क्या ज एक जाएगा तो उसको दस दिन के लिए रखने की क्या ऊप्षकता है कि सब्जी फिरीग मी पैके लेकिन जब उसको चेंदा है कि पना ने कल प्याज क्या हो मिलेगा तो है तो जम्हा कर ही लेगाowment शार पूर help मंटीब है इतना प्याज नहीं आया और निवान बढ़ गया तो भाव तो बढ़ जाएगा इसलिए ये सुत्र बहुत ही महत्य पुरून है मेरा ख्याल अगर इसको हम की सुत्र कहें प्राउट का तो कुई आती शवयुक्ती नहीं अभाव कब होता जब साधन नहीं तो साधन बढ़ आने के लिए रास्ता दिया जा रहा है इस प्रकार से साधन बढ़ जायेंगे प्रॉडेक्शन आई से बढ़ जाए आज तो डारेक्शन ही नहीं और कोई फिलोसपी नहीं जो डारेक्शन दे अधे भी कोई बतलान माला नहीं कहां कहां साधन छुपा हुआ है जैसे गुरुदेव ने आज से 40 साल पहले कहा था एक बार प्रोध पर ही प्रवेशन देटे देटे बोल गये थे कि रायस्थान का थार भारत का कुवेट होगा आज देख लिए तो प्रकृत ने तो दे रखा है नीचे उसको निकालना है लेकिन भ्यान्द है प्रकृत प्रदत चीजों पर व्यक्ति का अधिकार ना हो क्योंकि दिया है प्रमात्मा ने जो हमारे पिता है इसने हमारा जोस्ता उतला हमारे उदेश की संपत्ति कोईला प्रमात्मा ने दिया तो अगर इसका उतलाइशन मैक्समम होगा तो उसका हिस्सा देश के देश के हर नागरी की मिलेगा यह सुत्र इशारा करता है कि अगर भावतिक थूल जगत की चीज हमको दिखता है कि कम पढ़ देए हम सुक्षिन जगत में खोड़ करता है कि फोसिल ऑईल अगर खतम हो गया तो हमको ऐसी कार बनानी होगी जो सोलर से चले ऐसी कार बनानी होगी जो और सुक्षिन में इनर्जी से चले इस प्रकार से हम क्रमशा आगे के आगे बढ़ते हैं तो इस सुत्र के द्वारा हमारी निराशा का अंध होता है कि भावतिक साधन यद्दप सिमित है थूल जगत लेकिन सुक्ष्म जगत उससे ज़्यादा विस्तिरित है अहां से कम पड़ेगा तो हम वहां से लाएगा कैसे होगा वो भी इशारा है माइक्रोवाइटा के प्रयोग के द्वारा वहां से जब हम हो जाया के नहीं उससे भी अधिक हमको साधन चाहिए तो कारण जगत में प्रवेस्ट करेंगे वहां तो अन्लिम्टेज सकती है तो मनुष्य की अगर शुधा असिमित है तो साधन भी असिमित है अगर तीनों जगत को हम मिला करके अगर देखें तो अगर उसके रास्ते खोले तब प्रवर्तक क्योंकि धर्म गुरु है बेसिक तौर पर बुन्याविल तौर पर धर्म गुरु है वह समाजिक चिंतक नहीं है धर्म गुरु है और मानवता पर करुणा करके उन्हों देखा कि आज का भविष्य का मानो प्रमात्मा की अउलाद सुखी कैसे रहेंगे इस भावना से प्रेजित हो करके उन्होंने प्रवत दर्शन गिया तो आज हमारी दिष्टी केवल स्थूल जगत तक है इसले स्थूल चिंतन में हम उल्जे हुए हैं यह भूल जाते हैं कि इसका इपलाजेशन करने वाला हमारा सुक्ष मन है सांस टेक्नलोजी हमारा सुक्ष मन है यह भी हम जानते हैं कि पढ़ने लिखने सैंटिफिक परोग से भी हम संतुषते ही होते हैं हमारे अंदर कारण मन भी है जो प्रमात्मा की खोज करता है उनके अहां और किसी चीज की तुम्यों भी इसलिए हमको जहां से हमारी तैयारी है भविश्यमानों की बच्चों के रूप में उनको शुरू से तैयार करना हो और ये पढ़ाई शुरू करनी पड़ेगी नहीं तो आज पूरे विश्व में निराशा का बाता बने इसलिए पेट्रोलियम देशों की उपर सभी बड़े देशों की नजर है और लडाई का एक सबसे बड़ा उकारण है कि जिसके पास पेट्रोल है वो पावर है अगर हम देख लेए कि हम दूसरा पावर का सोर्स खोज लिया तो होड़ खतम हो जाएगी कि मरा अपसी बैमनश्य भी दूर हो गया हमको एक रास्ता जुन हो गया है इसलिए हमारे आयाइटीज को हमारे साइंस इंसिचूट्स को हमारे साइंटिस्ट को इन सब को अपने मांसिक लैब में रिसर्च शिक्नाना होगा ताकि सुत्र का सहरा लेकर फूल जगत में अपने मन और ध्यान के द्वारा कारण जगत से हम सुक्ष्म सुक्ष्म तरंगों को पकड़ करके अब से लेकर के अवर लिकत भविष्य में और सुदूर भविष्य की हम प्लैनिंग करते हैं क्योंकि क्रमशा हम विकाश की प्रक्रिया में हजारों वर्षों में शरीर से मन अम मन से आत्मा की तरफ चल रहें प्राउत उसी दिशा में एक प्रयोग नहीं एक निदान है तो इस निदान से हमारा रास्ता बिल्कु स्वस्ट सीधा दिखता है लक्ष दिखता है कि स्पृत्वी का अंधकार में भविश्य नहीं है मान वता का उजवल भविश्य है हमारे वे सुख का रास्ता है और कंज्यान हमारे आगे छुपा हुआ है हमारे लिए इसी प्रकार का अगला समय दुख करने है आनव दिखता है हमारे लिखता है